नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Guruji ka School में। तो कैसे आप सब दोस्तों, जो आपकी एग्ज़ाम डेट आई है CHSL 2019 के लिए, उसके हिसाब से आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं 17 अगस्त 2020 से 21 अगस्त 2020 तक और 24 अगस्त 2020 से 27 अगस्त 2020 तक। दोस्तों, करंट सिचुएशन को देखते हुए ये चांसेस बनते हैं कि आपके एग्ज़ाम कैंसिल हो जाएं या आपके पोस्टपोन हो जाएं। लेकिन इन केस अगर आपके कैंसिल नहीं होते हैं या पोस्टपोन नहीं होते हैं तो आपके पास बचे महज 45 दिन अपनी एग्ज़ाम की तैयारी करने के लिए। आपके पास सिर्फ लास्ट 45 डेज़ ही बचे हैं। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि आपकी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी होनी चाहिए टायर वन के लिए इन 45 दिनों में। तो दोस्तों, हमारी आज की इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें, जिससे कि आप आने वाली किसी भी वीडियो अपडेट को मिस ना कर पाएँ। दोस्तों, हमारे चैनल पे आपको एजुकेशन रिलेटेड वीडियोस और नई नई जॉब वैकेंसीज रिलेटेड वीडियोस मिलती रहेंगी। दोस्तों, आप लोगों में से इस टाइम पे दो टाइप के कैंडिडेट होंगे, जिसमें से एक तो होंगे जिनकी ऑलरेडी कुछ तैयारी हो चुकी है, काफ़ी अच्छी तैयारी हो चुकी है, जिनका बेसिक वगैरह सब क्लियर है, क्वांट सेक्शन जिनका क्लियर है, जिनका रीजनिंग क्लियर है, इंग्लिश क्लियर है और जीके में भी उनकी काफ़ी अच्छी पकड़ बनती है। लेकिन दूसरी तरफ वो कैंडिडेट्स होंगे जिनकी कुछ खास तैयारी नहीं है, मतलब नॉर्मल बेसिक नॉलेज नहीं है, थोड़ा बहुत ही जानते हैं, इंग्लिश थोड़ी बहुत जानते हैं, थोड़ी बहुत रीजनिंग आती है उनको। हालांकि रीजनिंग काफ़ी आसान होती है एसएससी की, ये मोस्टली सभी को बिना कुछ खास प्रिपरेशन करे भी काफ़ी हद तक आती है। हालांकि क्वांटिटेटिव जो होता है वो थोड़ा मुश्किल होता है, इंग्लिश भी हमारी काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है और जीके का तो कोई आप कह ही नहीं सकते कि आपकी कितनी आ जाए, कहाँ तक आ जाए, अच्छे खासे पढ़े हुए की भी क्वेश्चन रह जाते हैं कई बार। तो हमारी आज की इस वीडियो में या तो आपने तैयारी की है या आपने बिल्कुल भी तैयारी नहीं की है, आप दोनों के लिए आज की वीडियो यूज़फुल होने वाली है। तो दोस्तों, वीडियो को स्किप बिना किए, बिना स्किप किए वीडियो को पूरा देखें और समझने की कोशिश करें कि आप जो लास्ट 45 डेज़ बचे हैं इनको कैसे यूज़ कर पाएँ, कैसे यूटिलाइज़ कर पाएँ। दोस्तों, जो हमारा एग्ज़ाम होने वाला है इसके आपके चार पोर्शन होते हैं। टायर वन के आपके चार पोर्शन होते हैं। इंग्लिश लैंग्वेज बेसिक नॉलेज होती है जिसकी, जनरल इंटेलिजेंस, रीजनिंग आपकी, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी कि आपका मैथ्स, बेसिक अर्थमेटिक और आपकी जनरल अवेयरनेस यानी कि आपकी जीके। सभी में 25 25 क्वेश्चंस आते हैं जिनके मार्क्स होते हैं दो दो, हर क्वेश्चन के मार्क्स होंगे दो, तो टोटल मार्क्स होंगे आपके 200, यानी कि हर सेक्शन के मार्क्स होंगे आपके 50। तो आपको एवरेज एवरेज जैसा कि करंट सिनेरियो है, जैसे कि कंपटीशन चल रहा है, हर सब्जेक्ट में मिनिमम मान के चलिए आपको 40 मार्क्स लेके चलने होंगे एवरेज पर आपके सिलेक्शन के लिए। इससे कम आपका सिलेक्शन नहीं होगा। यानी कि मान के चलो कि आपके 160 मार्क्स तो होने चाहिए टायर वन में, जिससे कि आप फाइनल सिलेक्शन बना पाएँ। दोस्तों, आपकी टायर वन की कट ऑफ 135 पे भी क्लियर हो सकती है, आपकी 140 पे भी क्लियर हो सकती है। लेकिन अगर आपको फाइनल सिलेक्शन बनाना है तो आपको उन 135 140 वालों से ज़्यादा मार्क्स लेके आने होंगे। आपको एक अलग पहचान बनानी होगी अपनी, जिससे कि आप फाइनल सिलेक्शन में कोई दिक्कत ना हो। क्योंकि इन केस अगर आपके फाइनल जो आपका टायर टू का डिस्क्रिप्टिव एग्जाम होता है उसमें आपके 50 नंबर भी आते हैं, तो आपके टोटल मार्क्स होने चाहिए कम से कम 210 नंबर तो आपके होने चाहिए, मिनिमम आपके 210 नंबर होने चाहिए, जिससे कि आप श्योर हो चुके हैं कि आपको कोई ना कोई पोस्ट तो मिल ही जाएगी फाइनल सिलेक्शन के लिए, कहीं ना कहीं आपका नंबर आ ही जाएगा। आपके 300 में से टोटल आपके 300 का पेपर हुआ आपका, ये 200 का आपका हुआ टायर वन, टायर वन हुआ आपका 200 नंबर का आपका हुआ टायर वन, और 100 प्लस 100 मार्क्स का हुआ आपका टायर टू, तो टोटल हुआ आपका 300 मार्क्स का। तो यानी कि आपके 300 में से कम से कम 210 मार्क्स आपके होने चाहिए, मिनिमम आपके 210 मार्क्स होने चाहिए 300 में से, जिससे कि आप अपना फाइनल सिलेक्शन करा पाएँ। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको अगर मान के चलिए डिस्क्रिप्टिव में आपके आते हैं 50, 55, 60 तक भी, वो अच्छी बात है, आप जितने ज़्यादा अच्छे ले पाएँ, जितना ज़्यादा अच्छे से डिस्क्रिप्टिव लिखें वो अच्छी बात रहेगी। लेकिन आपको पहला पहला फोकस आपका टायर वन पे कि आपके टायर वन में मार्क्स कितने आते हैं, इन फोर सेक्शंस में आपके मार्क्स कितने बनते हैं। अब देखिए जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग में तो आप आराम से स्कोर कर लोगे, नॉर्मली सभी स्कोर कर लेते हैं forty, forty five, forty seven, forty eight, even fifty तक भी स्कोर कर लेते हैं बच्चे रीजनिंग में आराम से। आप 40 से 45 तो आराम से स्कोर कर ही लोगे। अब बात आती है इंग्लिश की, जिसकी इंग्लिश पे अच्छी पकड़ है वो आराम से 35-40 स्कोर कर लेगा अगर आपकी अच्छी तैयारी है। लेकिन क्वांटिटेटिव और आपकी जीके काफ़ी ट्रिकी होती है। क्वांटिटेटिव में क्या होता है, अगर आपने वो किए हैं तो उसमें प्रॉब्लम कितनी आती है, वो लेंथी कितने हैं, आप उसकी सोल्विंग पावर कितनी है, कैलकुलेशन कितनी है, वो सब डिपेंड करता है। तो अगर आपकी कैलकुलेशन काफ़ी अच्छी है पहले से, हालांकि आपको सब्जेक्ट की ज़्यादा नॉलेज नहीं है लेकिन आपकी कैलकुलेशन अच्छी है, तो आप इसमें काफ़ी अच्छी पकड़ बना पाओगे, आप काफ़ी अच्छे से इसे सोल्व कर पाओगे। वहीं आपका जो जीके है इसका काफ़ी वास्ट सिलेबस है, जितना आप करोगे उतना थोड़ा है। लेकिन कुछ ऐसे ज़रूरी किताबें हैं, एक किताब जो ऐसी है लूसेंट जिसे हम कहते हैं, वो काफ़ी आपकी कार्य कारगर सिद्ध होगी, आपकी काफ़ी अच्छे स्कोर बनाने में सिद्ध होगी। आगे देखते हैं अभी अगर हम बात करें इंग्लिश लैंग्वेज की, तो यहाँ आपको मिलता है synonyms, antonyms, spelling mistake checking और आपके इडियम फ्रेजेस, आपके one word substitution, improvement of sentences, कोई मिस्टेक है तो आप उसको कैसे इंप्रूव कर सकते हो, जो आपको सेंटेंस के क्वेश्चन मिलते हैं कि आप इसमें क्या इंप्रूवमेंट कर सकते हो, एक्टिव पैसिव आपके आएंगे, आपका कन्वर्जन आएगा डायरेक्ट टू इनडायरेक्ट स्पीच या इनडायरेक्ट टू डायरेक्ट नरेशन आपकी आएगी, शफलिंग ऑफ सेंटेंस पार्ट, आपकी जो जम्बलिंग आती है सेंटेंस की वो आपको करनी होगी, shuffling of sentences in a passage, close passage आपका कॉम्प्रिहेंशन पैसेज। तो दोस्तों इसके लिए आपके जो तीन मेन बुक रहेंगी, वैसे तो बुकें आपकी काफ़ी हैं मार्केट में, आपको अलग अलग यूट्यूब चैनल पे अलग अलग बुक बताई जाएंगी, आपको एक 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 यूट्यूब चैनल पे ढेर सारी बुक बताई जाएंगी एक ही सब्जेक्ट की। लेकिन अभी आपको आपके पास सिर्फ 45 डेज ही बचे हैं, तो इसमें आपको सिर्फ वो पढ़ना है जो आपके लिए बेस्ट है, इस पर आप अपना स्कोर मैक्सिमाइज कर पाएँ। तो आपकी जो पैसेज वगैरह रहेंगे, आपका नाउन्स वगैरह रहेंगी, आपकी जो शफलिंग ऑफ सेंटेंसेज रहेंगे, क्लोज पैसेज, कॉम्प्रिहेंशन पैसेज, वो सभी आपका कवर हो जाएगा नीतू सिंह की प्लिंथ से या आपकी एस पी बख्शी की ऑब्जेक्टिव इंग्लिश से। ये दो बुक आप पढ़ लीजिए। आप डेली इंग्लिश को दो से तीन घंटा मिनिमम दीजिए, जिसमें आपको करने होंगे minimum daily fifty idiom and phrases और हंड्रेड हंड्रेड आपको एंटोनियम एंड साइनोनियम करने होंगे। मिनिमम आपको फिफ्टी इडियम फ्रेजेस और हंड्रेड हंड्रेड आपको एंटोनियम साइनोनियम आपको करने होंगे, क्योंकि आपके पास टाइम बहुत ही कम है। अगर आप मान के चलो, अगर आप मानते हो कि आपके पास आधा एक घंटा पढ़ने से आप रोज़ इंग्लिश वगैरह आपका हो जाएगा, तो आपका बिल्कुल नहीं होगा। आपके पास दिन सिर्फ पैंतालीस हैं और सी एच एस एल एक ऐसा एग्ज़ाम है जो सी जी एल के लेवल का है, ये काफ़ी हार्ड आ जाता है कई बार। हालांकि आपका जो अब नॉर्मलाइजेशन हो रहा है उससे आपकी शिफ्ट डिफरेंट इक्वल हो जाती है, लेकिन फिर भी अगर आप अच्छे से तैयारी करके जाओगे तो आपके सिलेक्शन के चांसेस बहुत अच्छे बन जाते हैं। तो आप अपनी ये word power by Norman Lewis, word power made easy by Norman Lewis, ये कर लीजिए। आपके ये एंटोनियम सोनोनियम वगैरह के लिए वर्ड पावर इंक्रीज करने के लिए अपनी वोकैब के लिए आप ये बुक ले लीजिए। और बाकी ग्रामर के लिए आप प्लिंथ टू पैरामाउंट होती थी पहले ये, लेकिन अब इसका नाम बदल के सिर्फ प्लिंथ प्लिंथ कर दिया गया है बाय नीतू सिंह के डी पब्लिकेशन। और जो ऑब्जेक्टिव ऑफ जनरल इंग्लिश ये आपकी एस पी बख्शी की, आप ये कर लीजिए। इससे आपका स्कोर काफ़ी अच्छा बूस्ट हो जाएगा, आप आराम से स्कोर कर लेंगे अगर आप डेली दो से तीन घंटा मिनिमम देते हैं इंग्लिश को। और आप जो लास्ट ईयर क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है आपके जो दो हज़ार अठारह के सी एच एस एल के हैं या आपका जो सी जी एल दो हज़ार उन्नीस है उसके क्वेश्चन करते हैं आप, प्रीवियस ईयर जितने अच्छे ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे उतना अच्छा रहेगा आपके लिए। क्योंकि मोस्टली ऐसा होता है कि जो सी जी एल के एग्ज़ाम होते हैं, सी एच एस एल के एग्ज़ाम होते हैं या एस एस सी का कोई भी एग्ज़ाम होता है, उसमें लास्ट ईयर के एग्ज़ाम बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। अगर एग्जैक्टली ना पूछे जाएँ तो उसी टाइप में आपके डिफरेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप ये बुक्स पर परचेज कर लीजिए, उनमें से पढ़िए, मिनिमम आप दो तीन घंटा पढ़िए और अपने क्वेश्चन अटैम्प्ट करिए last year previous year exam से। आपका इंग्लिश में आराम से forty two forty five score आपका आराम से बन जाएगा। अगर आप और अच्छे से तैयारी करते हैं तो आपके चांसेस हैं फिफ्टी तक भी आपके मार्क्स बन जाए, लेकिन वो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो आराम से आपका फोर्टी टू फोर्टी फाइव आपके मार्क्स बन जाएंगे। आगे देखते हैं अब जनरल इंटेलिजेंस यानी रीजनिंग के लिए आपको कोई खास बुक लेने की जरूरत नहीं है। आपके जो भी लास्ट ईयर के क्वेश्चंस हैं वो आप कर लीजिए, क्योंकि नॉर्मली रीजनिंग सभी कर लेते हैं। अगर आप एक नॉर्मल बंदे को भी बोलो कि आपको एसएससी के जितने क्वेश्चन दिए गए हैं और आपको एक सोल्व करने हैं, तो वो मान लो आप दस में से वो कम से कम पाँच तो कर ही देगा। अगर वो नॉर्मल बंदा है जिसने कभी एसएससी का एग्जाम नहीं दिया है, नॉर्मल पढ़ाई की उसने, बस अपनी ग्रेजुएशन की है या टेंथ ट्वेल्थ की है, वो नॉर्मली दस में से पाँच क्वेश्चन तो मिनिमम कर ही देगा। थोड़ा बहुत पढ़ा भी सात से आठ क्वेश्चन आराम से कर देता है। लेकिन अगर आप तैयारी करते हो और कुछ क्वेश्चन अलग से होते हैं, जैसे आपके क्लॉक कैलेंडर के हैं, इनको आप यूट्यूब से कर सकते हो। और जो आपके नॉर्मल क्वेश्चंस हैं सीरीज़ के, सीक्वेंस के, आपके जो नंबर एनालॉगी वगैरह है, आपके जो फिगर एनालॉगी वगैरह है, आपके जो एक क्वेश्चन आते हैं आपके अल्फ़ाबेट पे, जो इंग्लिश के अल्फ़ाबेट हैं, तो आपकी कुछ ट्रिक वगैरह होती हैं जिसे आप याद कर सकते हो, जिसे आप उनको याद कर सकते हो किस नंबर पे कौन सा अल्फ़ाबेट आता है। जैसे एम आता है थर्टीन नंबर पे, एन आता है फोर्टीन पे। इसके लिए एक ट्रिक है, इसे कहते हैं इजोटी, यानी कि आपकी जो इजोटी ट्रिक है उससे आप अपना आराम से याद कर सकते हो। इजोटी मतलब ई जे ओ टी वाई, यानी E is equal to five, J is equal to ten, O is equal to fifteen, T is equal to twenty, Y is equal to twenty five. और दोस्तों ऐसे ही ट्रिक्स के रिलेटेड हम आप कोशिश करेंगे कि आपको अच्छी अच्छी वीडियो प्रोवाइड करा पाएँ, जिससे कि आप अपनी तैयारी बेहतर तरीके से कर पाएँ। और दोस्तों आपको मस्त है रीजनिंग के लिए कि आप अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जरूर करें। जितने भी आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं, सी एच एस एल के या सी जी एल के, सी जी एल आपके दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन पेपर है जो आपके अभी फरवरी मार्च में हुए हैं आपके पेपर, या आपके जो सी एच एस एल के पुराने पेपर हैं या आपके जो और सी जी एल के पुराने पेपर, आप वो ज़रूर करिए। हर सब्जेक्ट के लिए आपको वो ज़रूर करने चाहिए, क्योंकि उससे आपका स्कोर काफ़ी बूस्ट होता है। और आप यूट्यूब चैनल सर्च कर सकते हैं डिफरेंट, उन पर आपको अच्छी अच्छी वीडियो मिल, मिल जाएंगी। अगर आपको रीजनिंग में किसी भी पोर्शन में किसी भी टॉपिक में प्रॉब्लम आ रही है तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। अच्छे अच्छे आपको शुभम सर आपके लिए मैथ्स के क्लासेस दे रहे हैं और भी काफ़ी अच्छे टीचर हैं, वो आपको मिल जाएंगे, जिससे आप अपनी तैयारी अच्छे से कर पाएंगे। तो आगे देखते हैं अब क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी कि मैथ्स। इसका सिलेबस आपका कुछ ज़्यादा लंबा चौड़ा नहीं होता है, लेकिन इसके क्वेश्चंस आपके कई बार ट्रिकी आ जाते हैं, जिनको सोल्व करने में आपको काफ़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। तो इसके लिए आपकी मेनली तीन बुक्स हैं। हालांकि आप उसमें से मेन अर्थमेटिक भी कर लोगे तो आपका काफ़ी कवर हो जाएगा, लेकिन मेनली तीन बुक्स हैं आपकी, जो आपकी मेनली राकेश यादव के हम प्रेफर करेंगे। आपके और भी अच्छे अच्छे राइटर हैं जिन्होंने ये बुक्स लिखी हैं, काफ़ी अच्छे अच्छे उन्होंने समझाया अपने क्वेश्चंस के माध्यम से, आप वो भी प्रेफर कर सकते हैं। लेकिन इस टाइम पर अगर आप इन तीन बुक्स से मेनली आप सोल्व भी कर लोगे, आप अर्थमेटिक्स से ही अगर सोल्व कर लोगे तो आपके प्रॉब्लम्स काफ़ी हद तक सोल्व हो जाएंगे, आपके जो एग्जाम में क्वेश्चंस आने वाले वो सोल्व हो जाएंगे। अगर आपके पास आपको एडवांस सीखना थोड़ा सा, कुछ क्वेश्चंस कभी बार एडवांस से भी आ जाते हैं, तो उसके लिए आप advance maths by Rakesh Yadav कर सकते हैं। अगर आपको इन क्वेश्चंस को सोल्व करने में कहीं प्रॉब्लम आ रही है तो आप राकेश यादव के क्लास नोट्स देख सकते हैं। हालांकि इनको अभी मत कीजिएगा, पूरा पूरा पढ़ने में इनको बहुत टाइम लग जाता है, इसको भी आप स्किप करिएगा। लेकिन अगर आपको इन दो बुक्स को पढ़ने में कोई दिक्कत आ रही है तो आप इस बुक को चेक कर सकते हैं।
इन बुक्स को आपको खरीदने के लिए कोई ज़रूरत नहीं है वैसे तो, अगर आप चाहें तो उन्हें खरीद भी सकते हैं। इनकी पीडीएफ भी इजीली मिल जाती है, नेट पे आपको मिल जाएगी, इनकी पीडीएफ इजीली आपको मिल जाएगी। लेकिन अगर आप अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं तो आपको ये बुक्स खरीद लेनी चाहिए। मेनली आपको अर्थमेटिक एसएससी खरीद लेनी चाहिए बाई राकेश यादव। अगर आप इन बुक्स को कर लेते हैं, आपके पास 45 डेज़ बचे हैं। अगर आप डेली तीन से चार घंटा पढ़ते हैं मैथ्स के लिए, डेली आप तीन से चार घंटा देते हैं मैथ्स को, तो आपका आराम से स्कोर हो जाएगा। 45 के अराउंड मैं गारंटी लेता हूँ आपका स्कोर हो जाएगा। अगर आप दिल लगा के तैयारी करते हैं, रोज़ का आप तीन से चार घंटा देते हैं, और अगर आप ये बुक कवर कर लेते हैं अर्थमेटिक, डेली सोल्ड एग्जाम्पल जरूर कीजिए इसके, क्योंकि सोल्ड एग्जाम्पल आपको एक भी स्किप नहीं करना है। अगर आप सारे सोल्ड एग्जाम्पल भी करके जाते हैं और आप डेली मॉक्स लगाते हैं, अब आपका टाइम आ गया है कि आप मॉक्स लगाने स्टार्ट कर दें। डेली एक मॉक टेस्ट आप ज़रूर लगाएँ, डेली के प्रैक्टिस क्वेश्चन कीजिए, लास्ट ईयर क्वेश्चन कीजिए आप मैथ्स के, मैथ्स का आप लास्ट ईयर कर सकते हैं किरण से, या आप राकेश यादव से कर सकते हो, या आप एक दो बुक्स और हैं आप उनसे ट्राई कर सकते हो, या यूट्यूब डिफरेंट चैनल्स हैं वो भी आपको क्वेश्चन प्रोवाइड कराते हैं, उससे आप करा कर सकते हो, अपने लास्ट ईयर क्वेश्चन कर सकते हो। तो जो आपका इन पे आपको ये जो टॉपिक है, ये सिलेबस आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का, इस पे आपको ध्यान देना है और आपको ये सारे पोर्शन कवर करने हैं, क्योंकि आपके क्वेश्चन कहीं से भी किसी भी टॉपिक से आ सकते हैं। हर बार कभी इससे दो आ जाते हैं, कभी इससे चार आ जाते हैं, तो ऐसा होता है आपको सारे क्वेश्चंस, आपके सारे टॉपिक कवर करने हैं, जिससे कि आप मेनली मैथ्स में एटलीस्ट आप अपने स्कोर को फिक्स कर पाएँ, श्योर कर पाएँ कि आपके कम से कम 45 मार्क्स बन जाएँ। क्योंकि आपके जीके में मार्क्स हर बार आप कितना भी कर लो कम ही रहते हैं। तो आपके जो तीन सब्जेक्ट हैं, इंग्लिश, मैथ्स और रीजनिंग, आपको इनमें मिनिमम मिनिमम 45 मार्क्स एवरेज मान के चलना ही होगा, कि जिससे कि आप इन तीनों में मिला के 135 आप स्कोर कर पाओ। अगर आपके जीके में थोड़े कम भी रहते हैं, 25 के अराउंड भी रहते हैं, 20 के अराउंड भी रहते हैं, तो आपका एटलीस्ट स्कोर हो जाए 155 तो हो ही जाए, जिससे के बाद आप नॉर्मलाइजेशन के बाद आपका काफ़ी अच्छा स्कोर हो जाए। हालांकि सिलेक्शन होने को तो आपका फाइनल सिलेक्शन जो है वो 140 में भी हो सकता है, क्योंकि अगर आप टायर वन में 140 लेते हो और अगर आप टायर टू में ले लेते हो 70 के अराउंड, तो आपका सिलेक्शन हो सकता है। हालांकि जो आपकी 2017 की कट ऑफ गई है वो आपकी गई है काफ़ी हाई गई है, क्योंकि उसमें टायर वन की जो कट ऑफ गई थी वो गई थी 143.50 और जो आपकी फाइनल कट ऑफ गई है वो गई है आपकी 209.50, यानी कि आपकी लगभग 210 के आसपास आपकी कट ऑफ गई है। तो आपको इतने मार्क्स तो लेके चलने ही होंगे कि आपके टायर वन में मिनिमम मिनिमम 155 आ जाएं, जिससे कि आप श्योर रहें। आपको बार बार फिर बाद में कट ऑफ वीडियोस नहीं चेक करनी पड़े, ना तो हमारी चेक करनी पड़े, ना किसी और चैनल की आपको कट ऑफ वीडियो चेक करनी पड़े, जिससे आपको प्रॉब्लम ना फेस करनी पड़े। इसलिए आप अभी तैयारी शुरू कर दीजिए, प्रैक्टिस सेशन कर कीजिए। आप आप पहले एक बुक्स कवर कीजिए अपनी, और जो भी आपको प्रॉब्लम आ रही है, अगर आप चाहे तो हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हम आपके लिए डिफरेंट सब्जेक्ट के लिए, सारे चारों सब्जेक्ट के लिए वीडियो लाने वाले हैं, जिसमें आपको मेनली क्वेश्चंस मिलेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे, जिससे आप अपने स्कोर को बूस्ट कर पाएँ। तो आगे देखते हैं। अभी आपका जीके का सिलेबस काफ़ी वास्ट है, आप इजीली से कवर नहीं कर सकते। हालांकि ये दो बुक्स हैं आपकी लूसेंट्स की, हिंदी और इंग्लिश में दोनों में अवेलेबल हैं। आप जिसे चाहे परचेज कर सकते हो, जैसे चाहे पढ़ सकते हो। इनकी पीडीएफ भी मिल जाएंगी आपको नेट पे। इनमें आपको मेनली कवर करने को मिल जाएगा, आपकी हिस्ट्री सारी कवर हो जाएगी जो भी आपकी पूछी जाती है एसएससी में। हालांकि आपको एनसीईआरटी भी पढ़ लेनी चाहिए, लेकिन इस बार अभी आपके पास टाइम नहीं, क्योंकि आपके पास बचे हैं सिर्फ 45 डेज। उसमें आपको अगर ये बुक भी कवर हो जाती है तो बहुत बेहतर रहेगा। आपका मान के चल सकते हैं, अगर आपके 25 क्वेश्चन आते हैं तो मिनिमम मिनिमम आपके 10 से 12 क्वेश्चन आपके इन बुक से क्लियर हो जाएंगे। आपको इसमें पॉलिटिक्स भी क्लियर हो जाएगा आपको पूरा, मिडिवल हिस्ट्री, आपकी प्री हिस्टोरिक पीरियड की आपकी हिस्ट्री और जो मॉडर्न हिस्ट्री वो सारी कवर हो जाएगी। आपकी इकोनॉमिक कवर हो जाएगी पूरी, ज्योग्राफी कवर हो जाएगी, आपकी साइंस, बेसिक साइंस, आपकी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी आपका सारा मेनली बेसिक बेसिक आपका इन दो बुक से कवर हो जाएगा। हालांकि जो आपके करंट अफेयर हैं उसमें जो मेनली आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो इस बार के आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं वो पूछे गए हैं आपके डिफरेंट स्पोर्ट्स अवार्ड्स, आपके साइंस अवार्ड और जो प्राइजेज मिलते हैं, नोबेल प्राइजेज वगैरह, उससे आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप इनको पढ़ते चलिए। जो आपका करंट अफेयर पूछा जाएगा मेनली वो आपका जो सीजीएल 2019 का था Tier 1 एग्जाम, उसमें मेनली पूछा गया था 4 महीने पहले का। तो अगर आप 4 महीने पहले का भी आपका करंट अफेयर पढ़ते हो तो आपका लिए सफिशिएंट रहेगा, लेकिन आप बेहतर है जितना ज़्यादा पढ़ सको इस टाइम पे। जैसे कि आपके पास टाइम कम है तो आप ज़्यादा नहीं पढ़ पाओगे, तो इस वजह से अगर आप लास्ट 4 मंथ्स का कवर करके चलते हो करंट अफेयर तो आपके लिए काफ़ी बेहतर रहेगा। एक बात और दोस्तों, जो आपके एग्जाम पहले होने वाले थे, ये होने वाले थे आपके मार्च में, अगर आपका उस टाइम के वही क्वेश्चन पेपर आते हैं, मार्च वाले ही आपके क्वेश्चन पेपर आते हैं, तो क्या होगा, आपके जो करंट अफेयर होगा वो आपका आएगा नियर अबाउट नवंबर से दिसंबर के अराउंड आपका करंट अफेयर आएगा। तो आपको क्या करना होगा, आपका नवंबर से स्टार्ट करके आपको करंट अफेयर क्लियर करना होगा, आपका नवंबर से दिसंबर आपका करंट अफेयर पढ़ना होगा। उससे बाद तक अभी तक जो आपका करंट अफेयर चल रहा है वो सारा आपको क्लियर करना होगा। आपको डिफरेंट यूट्यूब चैनल पे आपको पावर कैप्सूल मिल जाएंगे, आपको अच्छे अच्छे यूट्यूब चैनल पे डिफरेंट टीचर्स हैं जो आपको काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस बताते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताते हैं, जिससे कि आप अपना स्कोर बूस्ट कर पाएँ। तो अगर आप ये दो बुक्स पढ़ लेते हो और यूट्यूब चैनल की मदद से, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप जरूर कीजिए कोई से भी सब्जेक्ट के लिए, अगर आपको अच्छा स्कोर करना है तो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर करने होंगे। एक बात और देखने में आई दोस्तों, जो आपके सीएचएसएल के अभी दो एग्जाम हुए थे, 2 दिन के एग्जाम हुए थे, उसमें जो आपके क्वेश्चन पूछे गए थे करंट अफेयर वगैरह के, जीके के, वो भी काफ़ी क्वेश्चन वो आपके मेनली सेम एग्जैक्टली जो आपका सीजीएल 2019 का Tier 1 हुआ था उससे पूछे गए थे। तो इन केस अगर आपके वही क्वेश्चन पेपर हैं तो आपको हो सकता है आपका लक बन जाए। तो आप जो सीजीएल 2019 के Tier 1 के क्वेश्चन पेपर है उनको जरूर कीजिए, उनको सारों को एक बार नज़र में ले लीजिए, सारों को क्लियर कर लीजिए, जिससे कि आपका अगर चांसेस होते हैं कि आपको वही क्वेश्चन आते हैं तो आपके काफ़ी अच्छे मार्क्स बन सकते हैं, आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा।
आपको प्लेयर्स के नाम पूछे जा सकते हैं, प्लेयर की कंट्री पूछे जा सकती हैं, आर्टिस्ट वगैरह के नाम पूछे जा सकते हैं, बॉलीवुड वगैरह से आपको डिफरेंट पेंटर वगैरह के नाम पूछे जा सकते हैं, साइंटिस्ट और उनकी कंट्री वगैरह पूछी जा सकती हैं कि किस कंट्री से हैं, क्या उन्होंने अपनी अचीवमेंट ली है, वो सभी पूछे जा सकते हैं। डेज़ और उनकी थीम पूछी जा सकती हैं कि किस दिन को क्या डे डे था, क्या उसकी इंपॉर्टेंस थी, क्या उसका थीम रही थी, कि क्या उसका मैस्कॉट वगैरह रहा था, वो आपको पूछी जा सकते हैं। इंपॉर्टेंट डिस्कवरीज आपको पूछी जा सकती हैं, इन्वेंशंस आपको पूछे जा सकते हैं। और आपके जो ट्रैवलर्स हैं, जो बड़े आदमी होते हैं जैसे पीएम वगैरह या कोई आपका राज्यपाल है या कोई दूसरे देश से कोई मिनिस्टर आता है या कोई इंपॉर्टेंट पर्सन आता है, वो आपके देश में कब आया या किस इवेंट पे आया है, इवेंट एंड सबमिट भी पूछे जाएंगे आपको, किस इवेंट पे आया, क्या आपका ज़रूरी काम था उसको, या क्या हमारे देश के कौन सा ज़रूरी इंसान या कौन सा इंपॉर्टेंट पर्सन बाहर गया है, कि किस टूर पे गया है, किस उद्देश्य से गया है, वो आपको पूछे जा सकते हैं। तो आप ये सभी टॉपिक्स अवश्य कवर करके चलिए। डिफरेंट आप न्यूज़पेपर पढ़ते रहिए, एक बात हो रहा है, आप न्यूज़पेपर पढ़ते रहिए, आप इंग्लिश के लिए भी न्यूज़पेपर पढ़िए, क्योंकि आप अगर न्यूज़पेपर पढ़ते हो तो आपके साथ साथ जीके के साथ साथ आपकी इंग्लिश पे भी पकड़ बनती है। पैसेज वगैरह रीड करने की आपकी कैपेसिटी बढ़ जाएगी, जिससे कि आप जो एग्जाम में पैसेज आएगा तो आप उसे ईजिली कर पाएंगे। तो जीके के लिए ये दो बुक्स आप कर लीजिए और आप डिफरेंट यूट्यूब चैनल से और लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर से आप अपने क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लीजिए। दोस्तों आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कीजिए डिफरेंट बुक्स से, अगर आपको अवेलेबल हैं वो पीडीएफ्स वगैरह में, आप उसको परचेज मत कीजिए अभी, क्योंकि आपके पास कम ही टाइम बचा है। तो आप अगर चाहें तो पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, डिफरेंट जगह पे आपको अवेलेबल मिल जाएंगी। और सोल्व पेपर्स कीजिए, जो भी आपके सीजीएल 2019 के टायर वन के पेपर हैं, सीजीएल 2018 के टायर वन और टायर टू यानी कि मेंस में जो आपके इंग्लिश और मैथ्स के क्वेश्चन आए थे, आप उनको कीजिए, क्योंकि वो क्वेश्चन आपको बहुत फ़ायदा देने वाले हैं आपके CHSL 2019 के टायर वन में। क्योंकि कई बार ऐसा हो जाता है कि आपके जो सीजीएल लेवल के क्वेश्चन है वो आपके CHSL के टायर वन में आ जाएँ, तो आप जो सीजीएल 2018 का मेंस था उसके क्वेश्चन भी आप कीजिए, CHSL 2018 2017 के क्वेश्चन आप कीजिए, सीपीओ 2019 का पेपर वन था उसके क्वेश्चन भी आप कीजिए, क्योंकि एसएससी कई बार घुमा के क्वेश्चन देता देता है, एक एग्जाम से दूसरे एग्जाम में क्वेश्चन दे देता है। तो आप लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर आप जरूर कीजिए, ये मस्ट है आपके लिए। अगर आप इनको स्किप करते हैं तो आप काफ़ी क्वेश्चंस आप के ऐसे होंगे जो इनसे ही आएंगे या उसी टाइप के आएंगे। तो अगर आप इनको भी कर लेते हो तो आपका काफ़ी स्कोर बूस्ट हो जाता है, आप इजीली स्कोर कर सकते हो अगर आपने अपने बेसिक कवर कर लिए कर लिए हैं जो बुक्स हमने बताई हैं, और आप ये क्वेश्चन कर लेते हो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, तो आपका मिनिमम स्कोर बन जाएगा 130 से 40, आप आराम से इजीली बना सकते हो। और आप और अच्छे से तैयारी करते हो तो आपका 150 160 बन जाता है, और जिससे कि आपका फाइनल सिलेक्शन होने में आपका काफ़ी फ़ायदा मिलता है।
तो आगे देखते हैं अभी दोस्तों, आपको डेली, जैसे कि आपके पास बचे हैं सिर्फ 45 डेज़, 45 दिन आपके पास बचे हैं, तो आपको डेली क्वांट या मैथ्स के लिए आपको देने होंगे मिनिमम 3 से 4 घंटे आपको देने होंगे। जितना आप ज़्यादा दे पाएँ उतना अच्छी बात है, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपका फाइनल सिलेक्शन हो पाए, आपका टायर वन अच्छे से क्लियर हो, तो आपको इतना टाइम तो देना ही होगा, क्योंकि आपके पास टाइम बहुत ही कम बचा है। और आप डेली का टाइम इंक्रीज़ करोगे तो ही आप सक्सेसफुल हो पाओगे अपने एग्जाम में, अपना सिलेक्शन स्कोर कर पाओगे। और इंग्लिश को देने होंगे आपको मिनिमम 2 से 3 घंटे आपको ज़रूर देने होंगे, क्योंकि इंग्लिश एक ऐसी चीज़ है जब आप एक बार सीख लेते हो तो आप इसे कभी नहीं भूल पाते। ये आपका ऐसा हो जाता है, अगर आप इसे जनरली यूज़ करते हो तो आपका एक बार में क्लियर हो जाएगा। तो आप अगर इसे 2 से 3 घंटे देते हो डेली तो आपका क्लियर हो जाएगा आराम से इंग्लिश। नॉर्मली आपके 40 से 45 मार्क्स आपके आराम से बन जाएंगे। और आप क्वांट को 3 से 4 घंटे देते हो तो आपके 45 के अराउंड मार्क्स आपके आराम से बन जाएंगे। जीके तो वैसे ही काफ़ी हार्ड होती है, काफ़ी वास्ट सिलेबस है। अगर आप इसे ज़्यादा टाइम मत दीजिएगा, इस टाइम पे आपको अपना टाइम फोकस करना चाहिए क्वांट्स पे, अपने इंग्लिश पे और रीजनिंग पे। क्योंकि अगर आप जीके पे टाइम वेस्ट करने लग गए तो आपका काफ़ी टाइम वेस्ट हो जाएगा और आप इतना कवर नहीं कर पाओगे जितना आप लॉस कर दोगे क्वांट्स में, मैथ्स, इंग्लिश में और रीजनिंग में। तो आप रीजनिंग को टाइम दीजिए 2 से 3 घंटे, जीके को दीजिए 1 से 2 घंटे, और टोटल आपको नॉर्मली 10 से 12 घंटे डेली आपको पढ़ना ही पड़ेगा। इससे कम में आपका काम नहीं चलेगा अगर आप फाइनल सिलेक्शन चाहते हो सीरियसली। और दोस्तों आप डिफरेंट यूट्यूब चैनल्स को ज्वाइन कर लीजिए जिससे कि आप मोटिवेट रह पाएँ, क्योंकि अगर आप डिफरेंट यूट्यूब चैनल से पढ़ते नहीं हो, अगर आप किसी टीचर से नहीं पढ़ते हो, अगर आप कोई कोचिंग नहीं ले रहे हो, तो आपका क्या होगा, आप रोज़ थोड़े क्वेश्चन करोगे फिर आप बोर हो जाओगे कि यार कुछ हो तो नहीं रहा है, समझ नहीं आ रहे हो। अगर आपको कुछ समझ नहीं आ रहा तो आप किसी भी वीडियो को देख लीजिए, कोई भी उस सब्जेक्ट से रिलेटेड, उस क्वेश्चन से रिलेटेड वीडियो चेक कर लीजिए, जिससे कि आपको मोटिवेशन भी मिले और आपको वो समझ में भी आए और आपको करने में मज़ा भी आए और आपको महसूस हो कि हाँ आपको ये जॉब पानी ही पानी है। क्योंकि दोस्तों अब जैसे जैसे आपके ईयर पास हो रहे हैं और अभी कोरोना वायरस चल रहा है, उसकी वजह से आपका कंपटीशन काफ़ी बढ़ गया है, लोगों को अब जॉब की किल्लत होने वाली है सच बताऊं तो, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर में आपकी जॉब्स काफ़ी कम हो रही हैं। तो अब लोग भागेंगे आपकी गवर्नमेंट जॉब की वजह से, गवर्नमेंट जॉब की ओर आपके सारे जो कैंडिडेट्स वो भागेंगे। अच्छे अच्छे कैंडिडेट्स हैं जो डिफरेंट प्राइवेट सेक्टर्स में भी हैं, इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं या और प्रोफेशनल कोर्सेज के स्टूडेंट हैं, वो भागेंगे अब गवर्नमेंट जॉब्स की तरफ। तो आपके लिए ये सुनहरा मौका है, अभी आप चोर चोर से जुट जाइए इसकी तैयारी पे और डेली कम से कम 10 से 12 घंटे का टाइम दीजिए और आप डेली मॉक टेस्ट कीजिए। जहाँ पे भी आपके पास कोई सॉफ्टवेयर अवेलेबल है, कोई ऐप अवेलेबल है, कोई वेबसाइट अवेलेबल है, उससे आप कीजिए। अभी, अभी के लिए आप फर्स्ट 30 डेज, मान लो आज से अगर आप तैयारी शुरू कर रहे हो, कल से तैयारी शुरू कर रहे हो, तो आप फर्स्ट 30 डेज डेली का एक मॉक टेस्ट दीजिए। आप अपनी तैयारी कीजिए रोज़ और एक टाइम सेट कर लीजिए जिस पे आपको अपना मॉक टेस्ट देना होगा, उसे सीरियसली लीजिए। ये नहीं कि आप कुछ काम करने लगे बीच में मॉक टेस्ट दे रहे हैं तो उससे आपका टाइम भी डिस्टर्ब होगा और आप फ़ायदा भी नहीं ले पाओगे और आप अपना मॉक टेस्ट अच्छे से नहीं दे पाओगे, जिससे कि आपका मॉक टेस्ट में भी काफ़ी स्कोर डाउन हो जाएगा और आपका मोरल भी डाउन होगा। तो आप फ्री होके डेली एक मॉक टेस्ट कम से कम दीजिए। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि अगर आपने इसमें थोड़ी तैयारी कम भी की है और अगर आप मॉक टेस्ट देते हो तो आपको काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। और जो लास्ट फिफ्टीन डेज़ हैं उसके लिए आप दीजिए दो मॉक टेस्ट कम से कम डेली। दो मॉक टेस्ट देने से आपको क्या होगा कि आपका स्कोर डेली बूस्ट होगा और आप डेली एनालाइज कर पाओगे कि आपकी कहाँ कमियाँ आ रही हैं, कि आपकी टाइम पूरा नहीं हो पा रहा या आप टाइम के अकॉर्डिंग क्वेश्चन नहीं कर पा रहे, या कोई क्वेश्चन ऐसा है, कुछ टाइप ऐसे क्वेश्चन की जो आप सोल्व नहीं कर पा रहे। अगर ऐसा है तो आप उससे क्या करोगे, आप उनको अपनी गलतियों को देखोगे और अपने जो बुक्स हैं उनसे मदद लोगे या डिफरेंट यूट्यूब चैनल से, डिफरेंट टीचर से मदद लोगे कि सर या ये जो बुक क्वेश्चन है ये हमें हो नहीं पा रहा है, बुक की मदद से आप उसे सोल्व कर पाओगे। और जब आपका एग्ज़ाम आएगा तो उसमें आपकी वो गलतियाँ नहीं होंगी और आपका स्कोर काफ़ी अच्छा होगा। यकीन मान के चलिए आपका 150, 155 या आपका 160 तक आपका स्कोर आराम से हो जाएगा। तो आप कम से कम एक मॉक टेस्ट अभी 30 दिन के लिए दीजिए और उसके बाद 15 दिन के लिए डेली के दो मॉक टेस्ट दीजिए। और मॉक टेस्ट देने के लिए अगर आप हमारी राय पूछें तो आप एक टेस्ट बुक ऐप है, आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगी और उसका लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी प्रोवाइड करा देंगे। उस पर आपको काफ़ी बेहतरीन मॉक टेस्ट मिलते हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चन भी मिलते हैं। हमने अपनी तैयारी वहीं से की है। आप ये मत मानिए कि हम उसकी एडवर्टाइजमेंट करते कर रहे हैं, हमारा उनसे कोई लेना देना नहीं है, लेकिन पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहे हैं कि आप अगर आप टेक्स्ट बुक से आप सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा आपको, शायद 300-400 के आसपास उसका सब्सक्रिप्शन मिल जाता है। अभी एग्जैक्टली रेट नहीं पता, कभी कभार उसका 200 रेट भी हो जाता है, कभी कभी कभार उसका 500-600 भी हो जाता है। तो नॉर्मली उसका रहता है 300 से 400 रुपये में आपको एक साल का सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा। अब मान के चलिए कोई भी आप प्रैक्टिस बुक लेते हो तो आपकी इतनी आती है 200, 250, 300 के आसपास आती होगी। अगर आप 300 से 400 में ये सब्सक्रिप्शन लेते हो टेक्स्ट बुक का तो 300 से 400 रुपये में आपके कितने हो जाएंगे एक साल के फ्री। आप चाहे सीजीएल की प्रैक्टिस सेट कीजिए, आप सीएचएसएल की प्रैक्टिस सेट कीजिए, और भी गवर्नमेंट जॉब्स हैं, डिफरेंट टीचिंग के कीजिए आप, आईआईटी वगैरह अगर आपके कोई साथी हैं, कोई आपका छोटा भाई है, अगर वो भी प्रैक्टिस सेट करना चाहते हो तो वो उससे भी कर सकते हैं। तो आप टेक्स्ट बुक ऐप ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि ये एक ऐसे ऐप है जिससे कि आप अपने स्कोर को more easily, more efficiently boost कर पाएंगे। तो दोस्तों आप डेली 10 से 12 घंटे तैयारी कीजिए, डेली का एक मॉक टेस्ट दीजिए पहले 30 दिन के लिए, फिर उसके बाद दो मॉक टेस्ट डेली दीजिए और इतना घंटे आप जरूर पढ़िए। और आप टेक्स्ट बुक ऐप को इंस्टॉल कर लें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। हमारी तरफ से आपको वेल विशेस, शुभकामनाएं आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। आप अपनी तैयारी में बिना टाइम वेस्ट किए, क्योंकि आपके पास टाइम बहुत ही कम है, सिर्फ 45 डेज़, बिना टाइम वेस्ट किए अपनी तैयारी में जुट जाएं जिससे कि आप सिलेक्शन ले पाएँ। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें, जिससे कि आप आने वाले किसी वीडियो अपडेट को मिस ना कर पाएँ। दोस्तों अगर आपकी कोई भी क्वेश्चन रिलेटेड डाउट है, कोई भी अनदर एग्जाम के लिए क्वेरी है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमें पूछ सकते हैं या आप हमें बता सकते हैं हमारे Instagram अकाउंट पे, हमारे Twitter अकाउंट पे, हमारे Facebook पेज पे, या आप हमें बता सकते हैं हमारे Telegram चैनल पे। और इनको फॉलो और सब्सक्राइब करने का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपने परिवार वालों का ख्याल रखें, घर में रहें, stay home, stay safe, stay healthy. धन्यवाद, जय हिंद।